नमस्कार आदाब, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। किसान आंदोलन को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने लगाई केंद्र सरकार को फटकार। हरियाणा में किसानों के भारी विरोध के बाद रद्द हुआ मुख्यमंत्री खट्टर का कार्यक्रम। उत्तर प्रदेश में आठ किसान नेताओं पर लगा गुंडा एक्ट। हमारी चौथी और आखिरी खबर कोरोना अपडेट। देश भर में 225 दिन बाद 200 से कम मरीजों की मौत। सुप्रीम कोर्ट में आज किसान आंदोलन से जुड़ी याचिकाओं पर सुनवाई शुरू हो गई है। मुख्य न्यायाधीश एस ए बोबडे की अध्यक्षता वाली तीन जजों के आगे ये मामले सामने रखे गए। सरकार की तरफ से अदालत में कहा गया कि दोनों पक्षों ने हाल ही में मुलाकात की है और चर्चा आगे भी जारी रहेगी। हालाँकि इस पर चीफ जस्टिस बोबडे ने नाराजगी जताई और कहा कि जिस तरह से सरकार इस मामले को संभाल रही है, कोर्ट उससे निराश है। चीफ जस्टिस ने आगे कहा कि या तो सरकार इन कानूनों पर कोई ठोस कदम उठाए और अगर ऐसा नहीं होता है तो सुप्रीम कोर्ट इस पर कदम उठाने को बाध्य हो जाएगी। सुप्रीम कोर्ट ने आगे कहा कि हमारे समक्ष एक भी ऐसी याचिका दायर नहीं की गई जिसमें यह कहा गया हो कि ये तीन कृषि कानून किसानों के लिए फायदेमंद हैं। उच्चतम न्यायालय ने कृषि कानूनों को लेकर एक समिति की आवश्यकता को दोहराया है और कहा है कि अगर समिति ने सुझाव दिया तो न्यायालय इन कानूनों को लागू करने पर रोक लगा देगा। सुप्रीम कोर्ट ने आगे कहा कि आज या कल इन याचिकाओं पर एक ठोस आदेश सुनाएगी। हरियाणा में किसान आंदोलन तेज होने लगा है। इस कड़ी में राज्य के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की किसान पंचायत बैठक किसानों के भारी विरोध के बाद रद्द करनी पड़ी। यह बैठक हरियाणा के करनाल में होने वाली थी, जिसमें मुख्यमंत्री किसान कानून फायदे किसानों को बताने वाले थे। प्रदर्शन करने वाले किसानों पर पुलिस की तरफ से आँसू गैस और पानी की बौछारें छोड़ी गई, परंतु ये सब भी किसानों को घटनास्थल पर पहुँचने से नहीं रोक पाया। इसी बीच प्रदर्शनकारी किसानों ने खट्टर के हेलीकॉप्टर को उतरने के लिए बने हेलीपैड को खोद डाला। इसने खट्टर को अपना कार्यक्रम रद्द करने पर मजबूर कर दिया। किसान सभा के अध्यक्ष प्रीत सिंह ने इसे नकली किसानों पर असली किसानों की जीत बताया है। उन्होंने कहा, मुख्यमंत्री खट्टर को पता होना चाहिए कि किसान सड़कों पर बैठे हुए हैं और आप नकली किसानों को जमा करके किसान पंचायत के नाम पर राजनीति नहीं कर सकते। अगर कोई bjp नेता दोबारा यह करने की कोशिश किया तो उसके साथ भी ऐसा ही होगा। इसे सत्ता का गलत इस्तेमाल करने की कोशिश ही कहा जाएगा कि तीन कृषि कानूनों के खिलाफ दिल्ली नोएडा सीमा पर चल रहे किसानों के प्रदर्शन में कथित रूप से भाग लेने के आरोप में प्रधानमंत्री narendra modi के संसदीय क्षेत्र वाराणसी के बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के एक छात्र सहित आठ किसान नेताओं के खिलाफ सख्त उत्तर प्रदेश गुंडा नियंत्रण कानून 1970 कायम किया गया है।
इस कानून का इस्तेमाल अखिल भारतीय किसान सभा के जिला सचिव रामजी सिंह, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के जिला सचिव जयशंकर सिंह, स्वराज इंडिया के राम जन्म यादव, बीएचयू के छात्र शिवराज यादव सहित पाँच और लोगों पर लगाया गया। इस गुंडा अधिनियम के लगाए जाने पर सख्त प्रतिक्रिया देते हुए एआईकेएस के रामजी सिंह ने इसे निकृष्टतम राजनीतिक प्रतिशोध करार दिया है। सिंह ने न्यूज़ क्लिक से बातचीत करते हुए बताया, हमें गुंडा अधिनियम के तहत नोटिस भेजे गए और 16 जनवरी तक लिखित स्पष्टीकरण मांगते हुए कहा गया है कि प्रशासन को इस अधिनियम के तहत कार्रवाई क्यों नहीं करनी चाहिए। गुंडा एक्ट लगाने की मुख्य वजह इन नेताओं द्वारा किसान आंदोलन का समर्थन करना था। योगी आदित्यनाथ की अगुवाई वाली उत्तर प्रदेश सरकार राज्य में किसानों के विरोध प्रदर्शन स्थल तक या दिल्ली की सीमा तक पहुँचने से रोकने के लिए किसी भी उपाय का इस्तेमाल करने पर आमदा है। इस बीच यूपी सरकार ने आईएएस और आईपीएस अधिकारियों को नोडल अधिकारी के तौर पर नियुक्त किया है, जो राज्य के सभी 75 जिलों के दौरे कर रहे हैं। इन अधिकारियों को कथित तौर पर हर जिले में उन किसानों को चिन्हित करने की ज़िम्मेदारी दी गई है, जो किसान आंदोलन का हिस्सा बनने की कोशिश कर सकते हैं। सरकार की तरफ़ से इन नोडल अधिकारियों को जारी किए गए निर्देशों के मुताबिक उनसे कहा गया है कि वे गाँव का दौरा करें और असरदार किसान नेताओं के साथ बातचीत शुरू करें। और अंत में नजर डालते हैं कोरोना अपडेट पर। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज सोमवार यानी कि 11 जनवरी को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 16,311 नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा देश भर में कोरोना से आज 225 दिन बाद 200 से कम यानी 161 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच कोरोना से पीड़ित सोलह मरीजों को ठीक किया जा चुका है और कुल एक्टिव मामलों में 809 मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर एक करोड़ चार लाख छाछठ हजार पाँच सौ पंचानवे हो गई है, जिनमें से अब तक एक लाख इक्यावन हजार एक सौ साठ मरीजों की मौत हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में रिकवरी रेट बढ़कर छियानवे दशमलव चार दो फीसदी हो गया है, यानी कुल मरीजों में से अब तक एक करोड़ बानवे हजार नौ सौ नौ मरीजों को ठीक किया जा चुका है। देश में अब कुल एक्टिव मामलों की संख्या घटकर दो दशमलव एक दो फीसदी यानी दो लाख बाईस हजार पाँच सौ छब्बीस हो गई है। आज के एपिसोड में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारे हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।